हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करने वाले हैं इस Video में Infosys के Q4 results के बारे में। तो दोस्तों कंपनी के चौथी तिमाही के नतीजे निकल कर आ चुके हैं और किस तरीके के नंबर्स आए, चलिए उसको बिना किसी देरी के आप देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम नंबर्स देखते हैं जो कंपनी ने अपने पेश करें, उसको फिर हम देखेंगे किस तरीके से बाजार का अनुमान था यानी बाजार का एस्टिमेट था, उसके हिसाब से भी चेक करेंगे। तो दोनों हिसाब से हम पता कर लेंगे कि नंबर्स किस तरीके के हैं। सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं कंपनी के अगेन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से शुरुआत करेंगे। तो कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना रहा है? तो दोस्तों कंपनी ने जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन पिछले Q4 में पेश करा था वो दोस्तों कितना था? पिछले Q4 में जो पेश किया था दोस्तों कंपनी ने रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, वो आप देख सकते हैं करीबन 37,441 करोड़ है, ठीक है। तो 37,441 करोड़ था दोस्तों कंपनी ने जो पिछले Q4 में पेश किया था। देखिए आप ऊपर ये लिख रखा है Q4 FY23, ठीक है। और इस बार जो FY24 का Q4 है उसके हिसाब से कंपनी ने 37,923 करोड़ का कुल मिलाकर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिया है। इसका मतलब क्या है तो दोस्तों जो नंबर्स है उसमें हम ये बात साफ देख सकते हैं कि कंपनी का जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो पिछले साल से इस साल तो बढ़ता हुआ नजर आया, लेकिन जो Q3 था उसमें कंपनी ने करीबन 38,821 करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया था। तो इसका मतलब क्या है कि कंपनी का revenue from operation Q on Q basis पे हमको घटता हुआ देखने को मिला है, क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कम होता हुआ नजर आया, ये बात साफ दिखती है। टोटल जो दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो कितना था पिछले साल, वो था करीबन 38,112 करोड़। इस बार बढ़कर वो कितना हो चुका है, 40,652 करोड़। जो कंपनी की टोटल इनकम है वो पिछले क्वार्टर में थी करीबन दोस्तों यहाँ पर 39,610 करोड़। यानी आप क्या देख रहे हैं कि जो कंपनी की अदर इनकम है उसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिली है, इसलिए दोस्तों कंपनी की जो टोटल इनकम है वो बढ़ गई है, चालीस हज़ार छः सौ बावन करोड़ आ गई है और पिछले क्वार्टर में ये thirty nine thousand six hundred ten crore थी। लेकिन हमारे पास दोस्तों जो नंबर्स है वो अब यहाँ पर अवेलेबल है पूरे साल के, मतलब FY23 और FY24। FY23 में दोस्तों कंपनी ने जो टोटल इनकम पेश करी है वो करी है करीबन one lakh forty nine thousand four hundred sixty eight crore. इस बार कितनी आई है, one lakh fifty eight thousand three hundred eighty one crore. यानी मोटा मोटी आप नौ हज़ार दस हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी की बढ़ोतरी देखते हैं किसके अंदर, टोटल इनकम के अंदर, पिछले साल से इस साल के मुकाबले। अब दोस्तों समझते हैं दोस्तों कंपनी का क्या मुनाफा, राइट, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कंपनी का प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट फॉर द पीरियड कितना रहा है, अब ये देख लेते हैं। तो दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट फॉर द पीरियड कितना था पिछले साल, वो था करीबन 6,134 करोड़। जी हाँ, 6,134 करोड़ था दोस्तों कंपनी का पिछले साल प्रॉफिट। अब वो बढ़कर कितना हो चुका है, 7,975 करोड़। यानी आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 6,134 करोड़ से बढ़कर 7975 करोड़ हो चुका है। यानी कंपनी का प्रॉफिट में अच्छी खासी बढ़ोतरी हमको देखने को मिल रही है और ये जो बढ़ोतरी है ये अच्छी है, मतलब ऑलमोस्ट दोस्तों आप देख सकते हैं कितना सोलह सौ सत्रह सौ करोड़ से ज़्यादा कंपनी का मुनाफा जो है वो बढ़ा है। इससे प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी का जो मुनाफा था वो 6113 करोड़ था और इस बार 7975 करोड़ हो चुका है। तो यहाँ पर भी हमको अच्छा इंक्रीज देखने को मिल रहा है। तो ये बात साफ है कि दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट तो अच्छा खासा बढ़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है।
यानी इससे एक बात साफ दिखती है कि जो कंपनी के मार्जिन्स है उसमें भी हमको अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिला है, तो ये एक अच्छी बात निकल कर आ रही है। अब टोटल प्रॉफिट कितना था दोस्तों पिछले साल? पिछले साल कंपनी ने टोटल प्रॉफिट जो रिपोर्ट किया था वो किया था 24,108 करोड़, 24,108 करोड़ रिपोर्ट किया था और इस बार दोस्तों वो बढ़कर 26,248 करोड़ हो चुका है। तो ईयरली मतलब एफ वाई ट्वेंटी थ्री से एफ वाई ट्वेंटी फोर को अगर आप कंपेयर करेंगे तो कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। अब बहुत बड़ी जंप नहीं है बट कंपनी ने इंक्रीज किया है प्रॉफिट, ये बात साफ दिखती है। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी के ईपीएस के बारे में, अर्निंग पर शेयर के बारे में, कंपनी का ईपीएस कितना रहा है। तो दोस्तों जो कंपनी का ईपीएस था, यानी इसका मतलब क्या होता है, कंपनी अपने एक शेयर पे कितना पैसा कमा रही है। पहले दोस्तों कंपनी अपने हर शेयर पे 14.79 कमा रही थी पिछले साल के Q4 के हिसाब से, इस साल के Q4 के हिसाब से 19.25 रुपीस कमा रही है। इससे प्रीवियस क्वार्टर पर पहले कितना कमा रही थी, 14.76 कमा रही थी, अब 19.25 हो गया। तो इसका मतलब ये कि हाँ कंपनी का ईपीएस तो बढ़ा है। पिछले साल दोस्तों जो कंपनी का ईपीएस था वो था करीबन 57.63, अब कितना हो चुका है 63.39। तो ओवरऑल कंपनी के नंबर्स में आपको ग्रोथ तो देखने को मिलेगी, इसको तो कोई डिनाई नहीं कर सकता है। दोस्तों हम डिविडेंड के बारे में बात करेंगे, कंपनी ने कितना डिविडेंड दिया है, लेकिन अब नंबर्स क्योंकि हमारे पास है तो हम इसको देखते हैं एस्टिमेट से कि एस्टिमेट कितना था और अब कंपनी के कितने नंबर्स आए। तो अगर मैं बात करता हूँ प्रॉफिट की, तो देखिए C N B C T V eighteen का ये जो पोल है उसके हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट आना चाहिए था 6180 करोड़। कितना आना चाहिए था? 6180 करोड़। आया कितना है? 7975 करोड़। यानी एक बात साफ दिखती है कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो अबव एक्सपेक्टेशंस देखने को मिला है, बल्कि हम कह सकते हैं अच्छा खासा ऊपर देखने को मिला है। जो एस्टिमेट था उसको काफ़ी बढ़िया तरीके से कंपनी ने बीट करा है, ये बात दिखती है। बट क्या हर पैरामीटर पर बीट किया है, अब ये देखते हैं। तो दोस्तों सीएनबीसी का जो पोल था उसमें कंपनी के प्रॉफिट ने तो ऑलमोस्ट 29% का जंप दिखाया है, ये हम कह सकते हैं। बट अगर मैं बात करता हूँ कंपनी के यहाँ पर रेवेन्यू के बारे में, तो रेवेन्यू आना चाहिए था करीबन 38,640 करोड़, आया कितना है 37,293 करोड़। यानी जो कंपनी का रेवेन्यू है वो बेसिकली कम आया है एक्सपेक्टेशन से। इसके बाद बात करते हैं कंपनी की ईबिट के बारे में। 7,995 करोड़ दोस्तों कंपनी का ईबिट आना चाहिए था, आया कितना है 7,621 करोड़। ये भी दोस्तों कम ही आपको देखने को मिलेगा जो एक्सपेक्टेशंस थी। मार्जिन की बात करता हूं तो मार्जिन 20.7% पे एक्सपेक्टेड था, 20.1% पर आया, यानी यहाँ पर भी हमको कमी ही देखने को मिलेगी। डॉलर रेवेन्यू ऑलमोस्ट दोस्तों कंपनी का 4650 मिलियन आना चाहिए था, 4564 मिलियन आया, तो यहाँ पर भी हम कह सकते हैं एक्सपेक्टेशन से बिलो। तो एक चीज़ जो बीट हुई है एक्सपेक्टेशन से वो कौन सी है, वो है दोस्तों कंपनी का मुनाफा। बाकी सब हम कह सकते हैं कि जो एक्सपेक्टेशंस थे उससे कम ही देखने को मिले। कंपनी की अगर अर्निंग्स को ऐसा क्यू ऑन क्यू देखा जाए तो दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट साढ़े तीस मतलब तीस परसेंट से ज़्यादा बढ़ा है, थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा है। कंपनी का रेवेन्यू जो है वो ऑलमोस्ट 2.1% घटा है। कंपनी का ईबिट 4.3% बढ़ा है। कंपनी के मार्जिन 40 बेसिस पॉइंट कम हुए हैं और जो कंपनी का डॉलर रेवेन्यू है वो 2.1% कम हुआ है। थर्टी एंड हाफ परसेंट दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट ज़्यादा आया है, बस हम ये कह सकते हैं क्यू वन के तौर पे। बाकी सब चीज़ों में आप देख सकते हैं, आपको सिवाय ईबिट को छोड़ दीजिए, बाकी सब में डिक्लाइन ही देखने को मिला है। तो कंपनी का प्रॉफिट जो है वो सिर्फ आपको ज़्यादा आता हुआ देखने को मिला है एक्सपेक्टेशन से, ये बात साफ निकल कर आती है। ये बात ज़रूर दोस्तों कंपनी ने क्या क्या कहा है। कंपनी ने दोस्तों अपनी जो गाइडेंस है राइट, उसको एक से तीन परसेंट पर रखा है। एक्सपेक्टेशंस थी कि दो से छः परसेंट पर रख सकते हैं, but one two three percent के बीच में रखा है, तो ये भी एक्सपेक्टेशन से कम है। बट मार्जिन जो मान के चला जाता है कि बीस से बाईस परसेंट पर रहेगा, वो बीस से बाईस परसेंट पर ही हमको देखने को मिलने वाला है। तो तो बात क्या है, बात यह है कि दोस्तों कंपनी के नंबर्स देखा जाए तो मिक्स है, कोई बहुत अच्छे भी नहीं है और कोई बहुत बुरे भी नहीं है। बट ये बात ज़रूर है कि एक्सपेक्टेशंस को कंपनी उतना हर पैरामीटर पर बीट नहीं कर पाई अगर सिर्फ मुनाफे को छोड़ देते हैं। जी हाँ, अगर बात करते हैं डिविडेंड के बारे में तो कंपनी ने दोस्तों डिविडेंड अनाउंस करा है। ट्वेंटी रुपीज़ का फाइनल डिविडेंड दोस्तों कंपनी देने जा रही है अपने हर शेयर होल्डर को, प्लस आपको आठ रुपये का एडिशनली एक स्पेशल डिविडेंड भी दिया जाएगा। तो टोटल मिलाकर twenty eight rupees पर इक्विटी शेयर कंपनी डिविडेंड देगी। कितना? अट्ठाईस रुपये पर इक्विटी शेयर आपको डिविडेंड मिलने वाला है। तो अगर आप Infosys के शेयर होल्डर है तो एक बात आपके लिए अच्छी क्या है कि अट्ठाईस रुपये दोस्तों आपको डिविडेंड मिलेगा। अच्छा खासा डिविडेंड हम कह सकते हैं कंपनी जो है वो देने जा रही है अपने शेयर होल्डर्स को। देखिए Infosys का एडीआर भी ट्रेड करता है, तो अभी जो एडीआर है वो प्री मार्केट एडीआर है। प्री मार्केट मतलब अमेरिका में देखिए प्री मार्केट ट्रेडिंग भी होती है, तो प्री मार्केट भी चलता है वहाँ पर। तो कितना अभी प्री मार्केट चल रहा है तो आप देख सकते हैं Infosys का एडीआर है करीबन 16.95 पे था, बट ओवरऑल प्री मार्केट आपको दिख रहा होगा, ये प्री मार्केट दिख रहा है कितना 1.11%। और आपको जूम करके दिखा देता हूँ, 1.11 रुपी वन वन डॉलर माफ़ करिएगा, ये नीचे चल रहा है। करीबन हम कह सकते हैं 6.55% इसका एडीआर डाउन है। क्या है? डाउन है। तो हो सकता है कि दोस्तों आज अमेरिका के अंदर जब Infosys का एडीआर ट्रेड करे तो वहाँ पर आपको मुनाफा वसूली या फिर गिरावट कुछ भी कह लीजिए वो देखने को मिल जाए। लेकिन नंबर्स अभी भी ये साफ है कि वीक ही आ रहे हैं आईटी कंपनीज के, ऐसा नहीं कि बहुत अच्छे नंबर्स निकल कर आ रहे हैं। आपको याद होगा अभी टीसीएस के नंबर्स निकल कर आए थे, टीसीएस के नंबर्स अच्छे थे बट मार्केट ने उसको अच्छा नहीं लिया। तो जब Infosys के नंबर्स एक्सपेक्टेशंस को हर जगह बीट नहीं कर पाए तो हो सकता है कि मार्केट इसको और पनिश करे। Infosys का अगर आज आप चार्ट देखेंगे तो ज़रूर एक परसेंट ऊपर बंद हुआ है, पंद्रह रुपये से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। पिछले एक महीने में शेयर साढ़े आठ परसेंट टूटा है और लास्ट छः महीने में share almost point two nine percent चला है। मतलब Infosys के शेयर होल्डर्स ने रिटर्न नहीं देखे हैं, ये बात हम साफ कह सकते हैं। पिछले एक साल में मात्र सोलह परसेंट के रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। तो Infosys काफ़ी धीरे वैसे ही ऑलरेडी ट्रेड कर रहा है और अब ऐसा लगता है कि कल गिरावट हमको देखने को मिल सकती है। और अगर बात करते हैं बाज़ार के मूड माहौल को लेकर भी, तो बाज़ार का मूड माहौल भी कोई खास अच्छा नहीं है, तो हो सकता है कि यहाँ पर कल गिरावट देखने को मिले। बाकी आप लोग बताइएगा आपका व्यू क्या है कंपनी के नंबर्स के ऊपर। इस Video में तो दोस्तों इतना ही था, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.